दोस्तों मैं आपका बहुत बहुत स्वाइद करता हूँ आपके अपने यूटूब चैनल सेम टेक्निकल पर तो दोस्तों जैसे कि आप लोगो पता है फिलाल में भारस सरकार ने गोशना किये कि वह छोटे बिजनिसमेन जो जो छोटा मोटा बिजनिस करते हैं सुमॉल बिजन करवाना पड़ेगा आपको अगर आपका स्मॉल बिजनिस है चाहे आपकी पान की दुकाने परचून की दुकाने चाहे आपका कुछ भी छोटा मोटा बिजनिस आपका तो आपको वह रिजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा भारस सरकार की तरफ से लोन मिलेगा आपको इस SME तो यह जो है इसका अंदर का जो है जितने भी स्मॉल बिजनेश वाले होते हैं वह इसके अंदर रिजिस्टेशन करवाते हैं और भारत इस सरकार की तरफ से जो भी स्कीम आती है उसका बेनेफिट मिलता है और वो जो अपना मुवाइल नंबर और जो अकाउंट नंबर कर लोगों के पैशे भी आ रहे हैं किसी के हजार आ रहें किसी कश्यक पांसु के पैसा रहे तो भाई मैं आपको बतलाओंगा किसे तरीकितर को रिजिस्टेसन कर सकते हैं आप उसके नंदर किस दितन सरकार कर सकते हैं अगर आप सवाज пригelij गे तो आपको आसान हो जाई अपना registration करवारे जिनका भी छोटा मोटा बिजनिस है उस सारे registration यहां पर करवारे तो जिसकी वैसे सर्विस थोड़ा यह website थोड़ा slow चल रही है हैंग भी हो रही है तो आपको जो थोड़ा देरे रगना क्योंकि यह जो आपको जो अक्टूबर तलग की यह लाइस सब्सक्राइब कर लिए सब्सक्राइब कर लिए तो यहां पर आपको पूरा स्टेप समझना है आप भारस सरकार की तरफ से मिलने वाला जो लोन हैं वो किस तरीके से यहां पर ले सकते हैं सारे श्टेप आप समझ लेंगे तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी अगर आप जो इसकिप करकर करके देखेंगे तो भाई आपको बहुत जादा इश्व आएंगे उसके बाद आप मुझसे ना कहें कि भाई यहां पर हमें य किस मुझे सर्द में लिए यहां पर इसको आपको उपन कर देना है उसके बाद आपको नीचे आना यहां पर क्थ्र जिए कि इस तरीकव आघाल को आधार के अंदर चारा मज्ट के चायेगा यहां पर को किस तरीके का इंट्र भाई ध्यान रखना है आपका अधारकार यहां पर मोबाइल नंबर से लिंक होना चाहिए सीधा-सीधा यहां पर लिखा वा रहा है कि भाई आपका अधारकार आपका मोबाइल नंबर से रिजिस्टेशन होना चाहिए तो यहां पर यह पढ़ लिजिए भाई नेशनल पॉर्टल ओफ रिजिस्टेशन माइक्रो स्मॉल एंड मीडियम इंटरप्राइज यानि स्मॉल मीडियम जो बिजनिस होते हैं उनके लिए यहां पर आपको जो यहां पर देखते हैं उद्धियों का अधार में स्प्टेंबर में यह रिलोन चूटी और यहां पर फिलाल में 93 लाग यहां पर लगबग और अधार नंबर में होगा तो यहां पर आपका जो मुबाइल नंबर रिजिश्टर होगा इससे वहां पर आपका एक ओटी पी चलाए आएगा यहां पर उसके बाद आपको ओटी पी सब्मिट करना है वेट करते हैं यहां पर देखते हैं कितने देर में हम यहां पर ओटी पर यहां पर OTP डालता हूँ यहां पर मैं इसे वैलिट कर देता हूँ और उसके बाद यहां पर आपका यह option आगे अच्छला याएगा तो यहां पर आपको step by step देखना है भाई यहां पर तभी आपको सारा प्रोसस समझ में आएगा यहां पर उसके बाद आपको नीचे आयाना है यहां पर आपसे सबसे पहले आपसे आपकी सामाजिक वर्ग पुछरएरा आप जनल केटिगरी के हैं हैं एस्टी के हैं अनु शुचित जाती के हैं और अब सी के हैं जो उनसे के भी आप है और आप को मुझे तो नहीं तो नहीं तो नहीं के बाइब रापको डॉर्च नामडर राफ्स करते चाहि होका और तो मैं चली है डाल देता हूं कि चलीजीए उसके बाद यहां पर टाइप और और अर्गनाइजेशन से तो यहां पर आपको स्लेक कर लेना है यहां पर आपके तरीके का में वर्क करते हैं पार्टनेशिप में चला को अपर यहां पर यहां पर आप इस पर कर दीजिए पहले नंबर पर उसके बाद यहां पर आपको अप पर आप चूज कर लिजेगा जिस भी स्टेर्ट में आप रहते हो भाई यहां पर आप वो डाल दीजिए उसके बाद डिश्ट्रिक आपको चूज कर लेनी है पिन कोड डालना है मुबाइल नंबर डालना इमेल डालके यहां पर आपको सम्मिट कर देना है उसके बाद यहां अपनी जो बैंक डीटल बिल्कुल सही से डालनी है आप तो यहां पर आने वाले टाइम में जो भी सरकार की स्कीम आईगी और मुबाइल नंबर भी आपको डालना जो पर्मनेंट चलाते हों क्योंकि जो भी सरकार इसकीम वगएरा की जो भी डीटल आए करेगी तो वह आप आपको यहां पर बता चल जाया करेगी यहां पर एक्जामपल लिखा हुआ है तो यहां पर आप अपना जो बैंक अकांट नंबर वगएरा डाल दीजिए उसके बाद यहां से आप से काया रहा है यहां पर जो आपका मैनिफेस्ट्टरिंग वी निर्मान यहां पर सर्विस से वक्याओं की वहां पर अगर आपका इन इसके नीचे आना है और Πारस नज आपके कितने कुछ कर दो कितने कि यहां पर डाल देना कितने वैक्ति तो एक डाल दीजिए इन्वेस्ट्मेंट आपने कितने कर रहे हैं आपने बिजिनिस के अंदर वहां पर आपको से लेक कर यहां पर नीचे आइचe आपका चिला उड्योक कारियार ले आ जाएगा उसके बाद यहांपर आपको इसको सभता करता हुआ। यहां पर यहां पर तोकर ठीस पर पोड़ी इंच्री र्रेशर रहा है तो यहां पर थोड़ा आगर प्रोब्लम आती हो तो यहाँ पर आप जो थ्वा टाइम बाद एक दो दिन बाद आप यहाँ पर टाए गरकर देख सकते हैं तो यहाँ पर मैं साइड डिटेल यहाँ पर फिल करता हूं और नेक्स्ट बतलाता हूं आपको क्या option आपके सामने आएगा तो भाई जैसे आप यहां पर यह साइड डिटेल सम्मिट कर देते हैं उसके बाद आपको okay पर करना एक click और उसके बाद यहां पर next page पर ले जाएगा यहां पर आपको यहां पर capture मिलेगा और एक आपको OTP आएगा वो यहां पर आपको को सम्मिट करना है यहां पर सारे श्टेप आपको देख लें किस तरीकता आपको यह complete होना है यहां पर को देना है उसके बाद final सम्मिट पर कर देना आपको क्लिक तो यहां पर आप जब यहां पर क्लिक करेंगे यहां पर पूछा आपको पूछा आपको आपको पर पूरा का पूरा एक फोर्म आ जाएगा जो जिस पर आपके साइड डिटेल लिखी होई होगी तो वहां पर से जो यहां पर आपको इजी तरीके चाहिए तो आप उसको डाउनलोड करके प्रिंट आउट वगरा करवा सकते हैं उसके बाद वहां पर आपको क्या करना है आप मान के चलिए कभी भी अगर आपको उसको यहां पर करने के बाद आपको आप मैं बतलाता हूं कि सरकार की तरफ साँ आपको लोन किस तरीके दर मिलेगा वो भी आप यहां पर समझ लीजिए सबसे पहले तो आप जो किसी भी आपके नजदी की जो सरकारी सरकारी आपके बैंक है चाहे वो कोई सावी बैंक को उसमा आपको जाना है और यह लोन आपको सिर्फ दो तीन चीजों पर मिल जाएगा आपको अधार काड पैन काड लेगेगा और आपको यह MSME का जो सेटिव करना है मिरवाई सारे का सारा बिलकुल सिंपल सा प्रोसेस है आपको कोई दिक्कत नहीं होगी और उसके बाद यह जो ओफर चल रहा है यहां पर जो सरकार ने जो एक टाइमिंग रखिए अक्टूबर तलक्य रखिए तो अक्टूबर से पहले अगर आप सेल्फ एम्प्लो यहां पर आपको और सबसे इच्छी बाती है जब आप इसके अंदर रिजिस्टेशन कर लेते हैं तो उसके बाद यहां पर आपको जो भी सरकार की तरफ से सिवधाय होती है उसके आपको मैसेज वगरा आ जाया करेंगे जिनसे का आप उनके लाप भी ले लिया करेंगे तो यह प्रोसेस ता इसके बाद आप से आराम से लोन ले सकते हैं जितने वी सरकारी बैंक है उनमें जा कर तो प्राइवेट बैंक मुझे फिलाल में नहीं पता लेकिन आपको जाना पड़ेगा होई आप online प्रोसेस नहीं कर सकते इसका उसके लिए आपको बैंक में जाना पड यह आपको लोन की महाइद नहीं नहीं है जो कि सरकार ने अपनी तरफा से यह बात के दिये तो आफ यह बुरो और यहाँ को लोन ईजी तरीखेश मिल जाएगा, चलिए आज कि वुल युमेताई